स्किल्ड भारत का सपना अगर देखा है तो उसकी शुरुआत होती है आईटीआई इंस्टीट्यूशन से। नमस्कार, मैं कमल शर्मा किशोर और आप देख रहे हैं shramin shala. आज हम आए हैं Government ITI nand nagari में। आज हम यहाँ पर आए हैं और हम आपकी मुलाकात कराएंगे यहाँ के प्लेसमेंट सेल के हेड और यहाँ के वाइस प्रिंसिपल से, और जानेंगे कि आईटीआई के बाद बच्चों को जॉब मिलने में क्या-क्या फायदे हैं, क्या-क्या नुकसान हैं, क्या-क्या परेशानी आती है। आइए चलते हैं और देखते हैं Government ITI nand nagari. इस वक्त हैं हम Government ITI nand nagari के प्लेसमेंट सेल के हेड मिस्टर श्रीकांत शर्मा जी के साथ। सर, shramin shala में स्वागत है आपका।
Thank you.
Sir, जैसे ही प्लेसमेंट सेल की बात आती है, मन में सबसे पहले ये होता है कि यही वो जगह है जहां पे बच्चों का और कंपनियों का मिलन होता है। मैं चाहता हूं आप अपने <laughs> शब्दों में बताएं कि एक्चुअली प्लेसमेंट सेल कैसे काम करती है। सर,
प्लेसमेंट सेल एक्चुअल में जो इंडस्ट्रीज हैं उनसे कोलैबोरेशन करती है, उनसे लाइजन करती है, उनसे हम बाई फ़ोन से, मेल से कांटेक्ट करते हैं या पर्सनली जा कर के एचआर से बात करते हैं कि उनके यहाँ पे किस, हमारे यहाँ पे हम इस तरीके से आईटीआई में बच्चों को ट्रेनिंग दे रहे हैं, तो आप हमारे लिए वैकेंसीज बताइए आप, तो उसके लिए हम कंपनी से कांटेक्ट करते हैं और फिर बच्चों को उनका वर्कशॉप्स कराते हैं कंपनीज की, बच्चों को उनके बारे में बताते हैं कि ये पर्टिकुलर ये कंपनी है, इसके पास वैकेंसीज हैं उस ट्रेड की, तो वो हम उस तरीके से उनको बताते हैं। बेसिकली हम कंपनीज के साथ लाइजन और बच्चों को उसके बारे में गाइडेंस, वो काम करते हैं।
जो हमारे आईटीआई स्तर पर जो अमूमन देखा जाता है कि जो कंपनियां हमारे आईटीआईज में आती हैं, इंस्टीट्यूट में आती हैं, तो ये सब टाई अप तो आप करते हैं। सो कुछ गोल भी रहता है कि इतने बच्चों को कम से कम होना चाहिए हायर, ये टोटली कंपनी के ऊपर ही डिपेंड करता है?
नहीं, कंपनी के ऊपर अगर बच-, किसी कंपनी की रिक्वायरमेंट कम है तो हम और ज़्यादा कंपनीज देखते हैं। एक ही कंपनी में सारे बच्चे तो नहीं हो सकते, क्योंकि कम-, बच्चे हमारे पास बहुत हैं, तो उस तरीके से हम बहुत सारी कंपनीज से अप्रोच करते हैं कि कुछ बच्चे किसी कंपनी में, कुछ बच्चे किसी कंपनी में चले जाएं। हम कोशिश करते हैं कि हम जो जितने हम बच्चे हम, अ, आईटीआई के अंदर जितनी स्ट्रेंथ है, हम मैक्सिमम उन बच्चों को प्लेसमेंट दिला सकें। उस तरीके से हम कंपनीज को अप्रोच करते हैं।
सर, वैसे तो टीचर के लिए होता क्या है कि सभी बच्चे एक समान होते हैं, लेकिन फिर भी अगर हम आपसे एक सवाल करें कि जो आज का सिनेरियो देखा जाए तो कौन से ट्रेड ऐसे हैं जो हमेशा मतलब डिमांडिंग रहते हैं कि उनके बच्चों का जल्दी सिलेक्शन हो जाता है, कुछ ऐसा क्राइटेरिया या रखा है आपने सर?
नहीं, हमारी तरफ से तो क्राइटेरिया नहीं, तो मार्केट की डिमांड है, लेकिन जो हमारे जो बेसिक जो ट्रेड हैं, जैसे फिटर है, अ, मोटर मैकेनिक है, इलेक्ट्रीशियन है, इलेक्ट्रॉनिक्स है, ये ट्रेड्स जो ना बहुत ज़्यादा डिमांड में रहते हैं, इनकी वैकेंसीज हमारे पास ज़्यादा आती हैं। अ, बाद तक भी जब हमारे बच्चे सारे प्लेसमेंट हो जाती है, उसके बावजूद भी बच्चे, अ, मतलब उसकी रिक्वायरमेंट हमारे पास कंपनीज की आती रहती है कि हमारे पास हमें कुछ बच्चे और दो।
कुछ पेन एरियाज हैं, कुछ ट्रेड्स हमारे ऐसे हैं जिसमें हमारी प्लेसमेंट थोड़ी सी कम रहती है, और वो भी इसलिए क्योंकि उसमें सेल्फ एम्प्लॉयमेंट के चांसेस ज़्यादा होते हैं। जैसे लड़कियों की ट्रेड है या उसमें हालांकि कोएड भी है वो, कटिंग सीविंग है और हमारा एम्ब्रॉयडरी है या फिर हमारा उधर ब्यूटिशियन है, बेसिक कॉस्मेटोलॉजी, तो वो बच्चे उनके कम हमारे, मतलब अगर हम परसेंटेज वाइज बात करें तो उसके हमारे बच्चे कम लग पाते हैं। लेकिन उसमें बात यही है कि उसमें उनका सेल्फ एंटरप्रेन्योरशिप का फैक्टर काम करता है।
सर अगर आप मतलब मैं चाहूँ कि कुछ कंपनियां जो रैंडम मतलब फ्रिक्वेंटली आती रहती हैं यहाँ पर, कुछ का उल्लेख करना चाहेंगे सर आप?
हाँ, जैसे हमारी मीटा इंडिया है, मैटसुई है, मैटसुई कंपनी है ग्रेटर नोएडा में, या महा एंटरप्राइजेज है, सीएनजी में वो करती है, आईजीएल के बिहाफ पे काम करती है वो। और मारुति के जो सर्विस सेंटर्स हैं, मारुति क्या बल्कि सर्विस सेंटर्स तो हमारे कई सारे टाटा के भी हैं, मारुति के भी हैं या हुंडई के भी हैं, वो हमारे पास जनरली आते रहते हैं।
सर नॉर्मली रेशो क्या रहता है, मतलब मतलब जो हम बोलते हैं कि कैंपस सिलेक्शन जो होता है तो कितने परसेंट बच्चों के चांसेस रहते हैं, या कुछ ऐसा आया है नॉर्मली अमूमन देखने में?
नहीं, ऐसा तो एक्चुअल में होता है, कैंपस प्लेसमेंट हमारा करीब साठ परसेंट के आसपास जाता है।
हो जाता है मतलब?
हाँ, साठ परसेंट के आसपास बिल्कुल हो जाता है। और उसमें भी अगर और ज़्यादा भी हो सकता है, उसके बावजूद कुछ कंपनीज़ की जो अपनी डिमांड होती है, या तो वो पैसे कम दे रहे होते हैं, इस वजह से बच्चे वहाँ जाना नहीं चाहते हैं। उसी तरह की दिक्कत है, अदरवाइज तो हमारी प्लेसमेंट और भी अच्छी हो सकती है। तो साठ परसेंट इसी वजह से रह जाता है वो, क्योंकि कुछ कंपनीज का अपने, कंपनीज के अपने क्राइटेरियाज हैं, या कुछ कंपनीज अपना अप्रेंटिस ही रखते हैं, बच्चे अप्रेंटिस नहीं जाना चाहते हैं पहले, क्योंकि हर आदमी ना पहले जॉब चाहता है कि मैं जॉब लूँ। वो हालांकि अप्रेंटिस अगर पहले कर ले तो उसमें जॉब मिलने के ज़्यादा चांस हैं, अच्छे रहते हैं फिर वो।
सर मैं इसी कार्यक्रम के माध्यम से ऐसा सवाल आपने अभी बोला है, हर बच्चे की सोच ये रहती है कि मैंने ITI कर लिया है तो मेरी जल्दी से जल्दी जॉब लगे। प्लीज मैं चाहूंगा हमारे इस कार्यक्रम के माध्यम से और आप एक नॉर्मली बताएं कि किसी भी स्टूडेंट के लिए जॉब से पहले Apprenticeship करनी कितनी जरूरी होती है सर?
नहीं, Apprenticeship करनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि उससे जो यहाँ पर ये काम करते हैं बच्चे ITI में जो स्किल डेवलपमेंट अपना करते हैं, उसमें उतनी प्रैक्टिकल नॉलेज और जो कंपनीज की जो समझ है वो उनको नहीं मिल पाती है। तो उसलिए अप्रेंटिस उनको करना ज़्यादा ज़रूरी है, जिससे उसको कंपनीज की समझ आ जाती है और वो फिर जॉब में ज़्यादा सक्सेस होने के उनके चांस हो जाते हैं। उसके लिए उन्हें अप्रेंटिस करनी चाहिए, मेरा तो यही सुझाव है बच्चों को। अदरवाइज हालांकि उसका एक अभी हम जो कर रहे हैं ऑन जॉब ट्रेनिंग हम बच्चों को करा रहे हैं, तो उससे भी बच्चों में कंपनी की समझ और काम करने का तरीका पता चल जाता है, कंपनीज के बारे में पता चल जाता है कि वहाँ पे कैसे काम करें, तो वो काफ़ी हद तक ऑन जॉब ट्रेनिंग भी उसमें सहायता हमारा करता है।
सर जैसे बच्चे कोर्स कंप्लीट कर लिया और उसके बाद अब जॉब के लिए तैयारी करते हैं, तो जो प्रक्रिया होती है जिसमें प्लेसमेंट सेल अहम भूमिका निभाती है, कंपनियां आती हैं, मैं जानना चाहूंगा आप क्या फील करते हैं कि जो बच्चे होते हैं अधिकतर उन्हें क्या प्रॉब्लम फेस ज्यादा करनी पड़ती है वो?
बच्चों को ज़्यादा कुछ वो नहीं है, बच्चे तो अपने एक्चुअल में उनको एक तो ना दूरी का बड़ा इशू होता है कि वो दूर, और एक जो उनको बच्चा है उनको जो कंफर्ट जोन में होते हैं, क्योंकि यहाँ पर तो कंफर्ट जोन से निकलने में उनको थोड़ा सा दिक्कत आती है कि वो उतनी मेहनत नहीं कर, कर पाते हैं या करना नहीं चाहते हैं, है ना। तो उसके लिए हम उनको हालांकि उनके प्रॉपर काउंसलिंग करते हैं, उनको बच्चों को बताते हैं। मेन तो यही है कि उनको थोड़ा दूरी का इशू जरूर
मेनली हर कोई बच्चा चाहता है कि नज़दीक में जॉब रहे, उनकी उसमें प्रॉब्लम रहे। अच्छा, जो मैं एक, क्योंकि आप सर प्लेसमेंट सेल के हेड हैं, मैं हम कंपनियों में जाते रहते हैं अपनी वीडियोस के माध्यम से, कुछ कंपनी वाले जो स्पेशली डायरेक्ट अप्रोच करते हैं स्कूल को, उनका एक बड़ा ये सवाल रहता है कि जो बच्चे हैं वो अप्लाई तो हर जगह कर देते हैं, लेकिन जाते क्या बच्चे भी समझदार हो गए हैं या क्या कारण है इसका कि बच्चे जा नहीं पाते, मतलब जाते नहीं हैं?
नहीं, वो मेन चीज़ है कंफर्ट जोन, बच्चों का कंफर्ट जोन। कंफर्ट जोन में से कोई भी, किसी की भी बात है, वो निकलना नहीं चाहता है। तो बच्चे कई जगह अप्लाई करते हैं, फिर वो अपनी समझ की चीज़ ढूंढते हैं उसके अंदर कि जो उनको अप्रोचेबल हो, नज़दीक हो और जो ज़्यादा उनको मतलब फैसिलिटीज़ ज़्यादा प्रोवाइड कंपनी कर रही है, तो वहाँ पे तो जाते हैं, डेफिनेटली जाते हैं। जहाँ नहीं जाते हैं दिक्कत उनको वहीं आती है, तो उनके घर से बहुत ज़्यादा दूर है, उनको कन्वेंस की दिक्कत है या फिर उनको पैसे इतने कम लग रहे हैं जिसको वो अपना ये समझते हैं कि मैं इसमें अपना खर्चा भी नहीं चला पाऊंगा, तो इस वजह से थोड़ी उनको दिक्कत आती है, इसलिए नहीं जा पाते हैं।
सर, आपने बताया कि लगभग 60% बच्चों का सिलेक्शन नॉर्मली कैंपस के दौरान हो जाता है, कैंपस जो कंपनी आती है। सर, उन 40% बच्चों के बारे में क्या रहता है जो सिलेक्शन नहीं हो पाता?
उसके लिए हम अभी और कंपनीज और ज़्यादा अप्रोच कर रहे हैं और उस बच्चों की भी हम काउंसलिंग कर रहे हैं। वो बच्चे क्योंकि इसलिए भी कुछ बच्चे इसलिए भी रह जाते हैं, वो अपना प्रॉपर इंटरव्यू मतलब क्लियर नहीं कर पाते हैं, कुछ बच्चे इसलिए भी रह जाते हैं। अदरवाइज अब बच्चे, हम बच्चों को यही कहना चाहेंगे हम कि भाई अपना स्किल अपना प्रॉपर रखें, थोड़ी पढ़ाई ठीक से करें, प्रैक्टिकल नॉलेज पे ज़्यादा फोकस करें, उसी के लिए उसी तरीके की हम काउंसलिंग करते हैं। तो और इस बार हम जॉब फेयर वगैरह पे भी काफ़ी प्लानिंग कर रहे हैं, तो इस बार डेफिनेटली हमारी परसेंटेज ज़्यादा जाएगी।
तो मतलब इन जॉब फेयर्स वगैरह का इनका फायदा लगता है बच्चों को कहीं ना कहीं?
हाँ, जॉब फेयर का भी फ़ायदा होता है। बाकी हम कंपनीज़ को और अपनी तरफ से और भी ज़्यादा अप्रोच कर रहे हैं, कई सारे हम ऑनलाइन पोर्टल्स देख रहे हैं, जैसे उसमें एक बहुत बड़ी भूमिका हमारी शर्मिन की है। शर्मिन पे हमारी बहुत सारे बच्चों को हम बताते हैं उसके बारे में है, वहाँ पे अब बहुत अच्छी तरीके से वैकेंसीज आती हैं और बच्चे अप्लाई करके उसमें जा पाते हैं।
सर, आपने श्रमिन का जिक्र किया है तो मेरा <laughs> सवाल अगला यही होने वाला है। हम तो अपनी तरफ से कोशिश कर रहे हैं, लेकिन रिजल्ट आप हमें बताएंगे। सर, श्रमिन के साथ जुड़ने से कुछ फायदा हुआ?
डेफिनेटली शर्मिन से हमें बहुत फ़ायदा हुआ है। शर्मिन से हमें बहुत सारी वैकेंसीज मिल पाती हैं, वो बहुत सारी और हम उसका जो काम करने का जो तरीका है, मतलब मैं इससे पहले जब जब तक मैं शर्मिन से नहीं मिला था, मैं इस बारे में अपने आप में सोचा करता था कि प्लेसमेंट सेल को इस तरीके से काम करना चाहिए। तो वो मुझे शर्मिन के पास, जब शर्मिन से मिस्टर अहमद जी से मेरी बातचीत हुई, यहाँ पर इन्होंने आके अपने उसके बारे में बताया, तब पता चला कि हाँ यार, जैसा मैं सोचता था वो चीज़ ये, मतलब मैं तो यहाँ पे नहीं कर पाया, लेकिन वहाँ से इन्होंने किया है उस काम को। तो उससे बहुत फ़ायदा है हमारे बच्चों को और जॉब में भी बड़ा फ़ायदा है उसमें, क्योंकि हम भी डायरेक्ट भी अप्लाई करा पाते हैं हम बच्चों को, उनका रजिस्ट्रेशन हमें भी हम भी उसको एक्सेस कर पाते हैं और कंपनीज को हम देख पाते हैं, वैकेंसी उसके अंदर काफ़ी होती हैं।
सर, शमीन से तो आप जुड़े और यकीन मानिए हमें आपके साथ जुड़ने का सौभाग्य मिला, ये हमारे लिए बहुत अच्छी बात है। चलिए सर, आपका बहुत बहुत धन्यवाद shramin shala को इतना समय देने के लिए और अपने सुझाव और अपनी बातें हमारे साथ शेयर करने के लिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और इस वक्त हम यहाँ पर यहाँ के vice principal mister Sandeep Kumar ji के साथ। सर, shramin shala में स्वागत है आपका।
Thank you thank you.
Sir, इससे पहले कि हम बातचीत शुरू करें, मैं चाहूंगा कि आप यहाँ आईटीआई के बारे में प्लीज हमारे दर्शकों को बताएं यहाँ के बारे में।
ये इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट नंद नगरी सर्वप्रथम 1978 में किंग्सवे कैंप दिल्ली में स्टार्ट हुआ। उसके बाद आज जो प्रेजेंट बिल्डिंग है यहाँ पे 1985 में आया है, जो कि वजीराबाद रोड पर पड़ता है दिल्ली के अंदर। ITI नंद नगरी एक कोएड इंस्टीट्यूट है जिसमें इंजीनियरिंग और नॉन इंजीनियरिंग के बहुत सारे कोर्स चलते हैं, तकरीबन 18-20 ट्रेड्स चलती हैं। 2015 में मल्टी सेक्टरल डेवलपमेंट प्रोग्राम के तहत वुमेंस के लिए एक और आईटीआई इसी कैंपस में कंस्ट्रक्शन हुआ, जो कि 2015 से चल रहा है। वहाँ भी आठ ट्रेड्स हैं ओनली फॉर गर्ल्स के लिए। और यहाँ पे अप्रॉक्स थाउजेंड ट्रेनीज ट्रेनिंग करते हैं। यहाँ जो कोर्सेज है वो एक साल के हैं, दो साल के लिए हैं।
तो सर, यहाँ पे नॉर्मली ट्रेड कौन-कौन से हैं बच्चों के लिए?
आ, सर, यहाँ पर iti nand nagri में इंजीनियरिंग ट्रेड के तहत ड्राफ्ट्समैन सिविल, टर्नर, मशीनिस्ट, हमारा tool and die, then welder, motor mechanic vehicle, scooter mechanic, ये सब ट्रेड आपकी इंजीनियरिंग ट्रेड्स के अंदर आती हैं। इसके अलावा नॉन इंजीनियरिंग ट्रेड भी बहुत सारी हैं, जैसे कि computer operated programme assistant COPA, फिर हमारे पास एसओटी है जो कि एम्ब्रॉयडरी ट्रेड है फॉर गर्ल्स, एंड इसके अलावा स्टेनो इंग्लिश की ट्रेड है, एंड स्विंग टेक्नोलॉजी है। इस तरह की बहुत सारी ट्रेड हैं।
तो मतलब काफी स्कोप है बच्चों के लिए। सर, एक नॉर्मली जो भी बच्चा आईटीआई करता है, कहीं ना कहीं उसके मन में ये होता है कि मैं जल्दी से कोर्स खत्म करूं और फिर जॉब के लिए तलाश करूं। तो हमारी बातचीत भी बिल्कुल इसी पे होने वाली है। मतलब बच्चे कोर्स कंप्लीट करने के बाद इंटर्नशिप करें या जॉब के लिए अप्लाई करें, तो इसमें क्या रोल रखती है आईटीआई सर?
ITI में हमारे यहाँ जितनी इंजीनियरिंग और नॉन इंजीनियरिंग की ट्रेड्स हैं उसमें तकरीबन हमारे पास हज़ार बच्चे के आसपास आता है। और आज की डेट में ITI के अंदर आपको हैंड्स ऑन एक्सपीरियंस सिखाया जाता है, आपको मशीनों पे काम करना पड़ता है, आपको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग होती है मैक्सिमम यहाँ पर, जिसके जिसके बाद में आपको जॉब मिलने के हंड्रेड परसेंट चांसेस रहते हैं। हमारी ITI हर एक बच्चे को हंड्रेड परसेंट प्लेसमेंट असिस्टेंट देता है,
हंड्रेड परसेंट सर.
असिस्टेंट देता है हंड्रेड परसेंट।
हाँ हाँ।
अब वो बच्चे पे डिपेंड करता है कि वो या जॉब करना चाहता है या अपना काम करना चाहता है।
तो वो बिल्कुल।
अगर बच्चा अपना काम करना चाहता है तो उसके लिए भी हम यहाँ पे उसको हर तरह से असिस्ट कर कराते हैं।
मतलब अगर कोई अपना बिजनेस शुरू करना चाहता है तो उसके लिए भी असिस्टेंट होती है मतलब।
बिल्कुल। आई जो दिल्ली गवर्नमेंट के अंदर आई हैं, इसमें एंटर एंटरप्रेन्योरशिप के लिए अलग अलग प्रोग्राम चले जाते हैं। इसके तहत एक ईडीपी प्रोग्राम है जिसमें कि हम बच्चों को फंड दे रेस करा सकते हैं अगर वो अपना कुछ प्रोजेक्ट बनाना चाहे। इसके अलावा हम कई सारे बैंक से यहाँ पर कैंप लगाते हैं जो कि उनको किस तरह से उनको अब कम से कम ब्याज पे या फिर ब्याज मुक्त ऋण कैसे मिलेगा अपना स्टार्टअप करने के लिए। और इसके अलावा बस यही है।
सर मतलब एक सवाल मैं आपसे पूछूंगा, चूंकि हमारे देश के प्रधानमंत्री जी भी कहते हैं कि आजकल सिर्फ थ्योरी से नहीं, जो भी कोई है उसको स्किल्ड होना पड़ेगा। और अगर बात आ जाती है जैसे कंपनियां हैं, वो भी आज के टाइम में थोड़ा सिनेरियो चेंज हो रहा है, तो वो भी स्किल्ड मैन पावर की बहुत तलाश रहती है। तो आप लोगों के यहाँ पे स्पेशली जो आज के टाइम में जो भी ट्रेड्स है या जो टेक्नोलॉजी है ताकि बच्चों को सिखाया जाए, इसके लिए क्या किया जाता है सर?
जैसा कि आप जानते हैं, भारत की जो जनसंख्या है वो वर्ल्ड के दूसरे नंबर पे थी और आजकल में फर्स्ट नंबर पे आ गई है, आने वाली है। तो माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी का जो कहना है कि कौशल विकास ही हमको वर्ल्ड लीडर बनाएगा, तो उसके हिसाब से हर एक व्यक्ति को कुशल होना पड़ेगा अपने काम के लिए।
बिल्कुल।
तो जो आई के अंदर कोर्स चल रहे हैं इसमें मैक्सिमम हम प्रैक्टिकल कराते हैं। थर्टी परसेंट इनका जो थ्योरी का सिलेबस रहता है और सेवेंटी परसेंट प्रैक्टिकल रहता है। इसमें भी बच्चे का जैसे एक साल या दो साल का कोर्स है, इसमें ओ जी टी कंपलसरी कर दी है,
अच्छा, मतलब काम सीखना जरूरी है वो।
ऑन जॉब ट्रेनिंग कंपलसरी कर दी है। बच्चे को थ्योरी भी पढ़ना है, यहाँ प्रैक्टिकल भी करना है। उसके बाद ITI के कोर्स के पीरियड में ही उसको कंपनी में जाके अपना hands off hands on experience collect करना है। तो ये बच्चे को उसकी पर्सनैलिटी डेवलपमेंट, उसके स्किल डेवलपमेंट में बहुत हेल्प करता है।
सर एक सवाल मेरा आपसे इसलिए है चूंकि आप एक इंस्टीट्यूट में हैं यहाँ पर, तो काफी सारे बच्चे क्या होते हैं ना, जिनका सिलेक्शन हो जाता है उनका तो अच्छा होता है, लेकिन काफी सारे बच्चे होते हैं उन्हें पग पग पे काउंसलिंग की जरूरत होती है सर। सो यहाँ पे इंस्टीट्यूट की तरफ से कोई करियर ग्रोथ के लिए रिलेटेड काउंसलिंग का कुछ प्रोविजन है सर?
आई जो दिल्ली गवर्नमेंट के आई हैं या पूरे डीजीटी के तहत उसमें एक एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्स करके एक सब्जेक्ट होता है। उसमें हम बच्चे को उस, कैसे उसको जॉब मिलेगा, कैसे उसको अपना रिज्यूमे बनाना है, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट करना है और उसी में उनको काउंसलिंग दी जाती है। इसके अलावा बहुत सारे एनजीओ हमारे साथ जुड़े हैं, जिसमें कि क्वेस्ट अलायंस है, नंदी फाउंडेशन है, महिंद्रा प्राइड का shramin shala है। इनके तहत भी हम बच्चों को पॉइंट टू पॉइंट कभी कभी समय समय पर काउंसलिंग दी जाती है कि वो कैसे अपने करियर को आगे सही रास्ते पे लेके जाए और एक अच्छा करियर अडॉप्ट करें।
सर ये तो काफ़ी अच्छा है, मतलब कहीं ना कहीं मतलब आपका मे भी मेन मोटो यही है कि बच्चे यहाँ से जब निकलें तो एक जॉब के साथ निकलें।
बिल्कुल, हमारा मोटो तो ये रहता है कि बच्चा एंटरप्रेन्योर बने, कहीं किसी अच्छी कंपनी में काम करे और हम उसको इतना प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दे देते हैं यहाँ पे और ओजीटी के तहत कंपनियों में कि वो किसी भी कंपनी में जाके जॉब कर सकता है।
सर अंत में मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि जो हमारा श्रमिन पोर्टल है, क्योंकि हम आपसे जुड़े हुए हैं और आप हमसे हैं, सो आप क्या देखते हैं जब से श्रमिन से जुड़े हैं, कुछ मतलब बच्चों के लिए कुछ फायदा हुआ है सर?
shramin shala से जुड़ने से पहले हमारे पास एक लिमिटेड कंपनियों से के कांटेक्ट थे, हम उसी में बच्चों को प्लेस करा सकते थे या थोड़ा और कंपनी से कांटेक्ट बनाने की कोशिश कर रहे थे। पर जब से shramin shala से हम जुड़े हैं, हम ऑल ओवर इंडिया कभी जैसे जैसे कंपनी की डिमांड आती है पोस्ट, हम उसको देख सकते हैं और हमने सारे बच्चों को उस पर रजिस्टर कराते हैं। हर साल जितने बच्चे हमारे पास एडमिट होते हैं। ईजी क्या है, बच्चों का टाइम बचता है, बच्चे अपने घर पे घर पे बैठे हैं, कंप्यूटर खोला है, उसको ये भी दिख जाता है कि मार्केट में कितनी जॉब अवेलेबल है, कौन सी लोकेशन पे क्या सैलरी पैकेज देगा और क्या उसका क्राइटेरिया है कि कौन सी ट्रेड को वो लेगा। इसके लिए बच्चे को हर कंपनी में जाके अपना रिज्यूमे देने की ज़रूरत नहीं है। shramin shala से जुड़ने के बाद हमारा काम बहुत ईजी हो गया है, हमारा भी और बच्चों के लिए भी बहुत ईजी है। बच्चा आज पास आउट हुआ, चाहे वो दो साल किसी भी कंपनी में काम कर रहा नहीं कर रहा है, वो कभी भी श्रमिन पोर्टल खोलेगा और अपने जो जॉब उसको चाहिए पोर्टल खोल के उसको अपने क्राइटेरिया अकॉर्डिंग जॉब सर्च मार लेगा। तो इससे इसके shramin shala से जुड़ने से तो हमको बहुत हेल्प मिली है। इवन इस सोच <laughs> ये बोल सकता हूँ हमारे पढ़ लगे।
<laughs> नहीं सर बिल्कुल, और जब आप ये बात कहते हैं तो वाकई में हमें लगता है कि हम और एनर्जी के साथ और बूस्टअप के साथ काम करें। सर चलते चलते मैं आपसे भी वही सवाल पूछूंगा, क्योंकि हम भी चाहते हैं कि अगर हम लगता है कि हम जो काम कर रहे हैं उसको और बेहतरी के साथ कर सकें, तो सर अगर कोई shramin shala को सजेशन देना हो तो क्या देना चाहेंगे आप अपनी तरफ से?
shramin shala का वेब पोर्टल और एप्लीकेशन प्लेटफॉर्म तो बन चुका है, ठीक है। हर ITI का बच्चा उसको विजिट करता है, जॉब मिल जाती है उसको, उसके लिए बहुत अच्छा हो गया। पर अभी हम shramin shala के साथ मिलकर कुछ ऐसा करना चाहते हैं कि हम अपने बच्चों को जब एडमिशन हो गया है, वो स्टार्टिंग से ही उनसे जुड़ जाएं shramin shala से, उनके साथ जुड़ कर के वो पूरे कॉलेज को लीड करें, ठीक है, और कंपनीज से कांटेक्ट खुद स्थापित करने की कोशिश करें ताकि वो अपनी तो हेल्प कर सकें, साथ साथ में और जो दूसरे ट्रेनीज़ हैं, दूसरे आई टी आईज़ के ट्रेनी हैं, उनके लिए भी जॉब क्रिएट कर सकें।
हम्म बिल्कुल।
ये सजेशन मेरा श्रमिन के लिए था जो और उस पर उस पर हम काम भी कर रहे हैं।
नहीं नहीं बिल्कुल सर, हम और कोशिश करेंगे कि और हम भी बिल्कुल काम करेंगे कि हम कुछ ऐसा करें कि जो बच्चे हैं वो शुरू से ही उससे जुड़ जाएं। सो सर, shramin shala से बात करने के लिए और इतनी सारी बातें और हमें साथ समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद sir।
Thank you, thank you हमारी shramin shala के लिए भी आप यहाँ आए iti nand nagri में, iti nand nagri visit किए, thank you.
ये था हमारा आज का एपिसोड जिसमें हमने जाना कि जो यहाँ की आईटीआईज में जो प्लेसमेंट सेल होती है और जो मैनेजमेंट होता है बच्चों को जॉब दिलाने में उनका क्या जॉब रोल होता है। I hope काफी सारे सवाल ऐसे हैं जिनका आज डाउट क्लियर हो गया होगा। ये था हमारा आज का वीडियो। अब आपसे मुलाकात होगी हमारे अगले एपिसोड में, जहां फिर किसी हम और इंस्टीट्यूट में जाएंगे, कंपनीज में जाएंगे और वहां पर करेंगे आपके मन की बात। तो आज के लिए बस इतना ही। देखते रहिए shramin shala। shramin shala channel को सब्सक्राइब करना ना भूले, क्योंकि यहां आपको रोजाना मिलेगी रोज एक नई जॉब की जानकारी, अपने ट्रेड और इंडस्ट्री से जुड़े कैरियर के बेहतर ऑप्शन, अपने ट्रेड से रिलेटेड इंटरव्यू और अन्य जॉब रेडी टिप्स, आजकल के सबसे डिमांड वाले ट्रेनिंग कोर्स की जानकारी।